आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक एक्सरसाइज दूंगा जिसमें आपको एक लेआउट को डिजाइन करना है। उस लेआउट को डिजाइन करने के आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होंगे और मैं लेकिन चाहता हूं कि आप लोग इस लेआउट को डिजाइन करें जितना हमने इस कोर्स में अभी तक देख लिया है उन सब चीजों का इस्तेमाल करके। अगर आप इस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में चैलेंज एक्सेप्टेड जरूर लिख देना। इससे मुझे पता चलेगा कि हाँ, आप कॉन्फिडेंट है कि आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So guys, आज की जो एक्सरसाइज होने वाली है बहुत सिंपल है। सबसे पहले तो मैं आप लोग को ये बता दूं, आप लोगों को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होने वाली है इसको सॉल्व करने के लिए, तो सब लोग इसको सॉल्व ज़रूर करना। और जो हमारा यहाँ पर एक्सरसाइज है वो कुछ इस प्रकार से है कि let us से ये आपकी स्क्रीन है, ठीक है, ये मान लो मेरी स्क्रीन है, ठीक है, ये मेरी स्क्रीन है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग एक नैव बार बनाएं जो कि चिपका हुआ होगा आपकी स्क्रीन से, ठीक है। तो ये आपका नैव बार होगा कुछ इस तरह का, ठीक है, ये आपका नैव बार होगा। और इस नैव बार को आपको करना क्या है, कुछ इस प्रकार से बनाना है कि ये इतना पतला हो, ठीक है। मैं एक रफ लेआउट यहाँ पर बनाकर आपको दे रहा हूँ। इसके बाद एक सेक्शन आपको बनाना है जो कि कुछ इस तरह से दिखेगा। बता दूं आप लोगों को किस तरह से दिखेगा। ये आपका सेक्शन होगा जिसके अंदर एक साइड यहाँ पर होगी और एक साइड आपकी यहाँ पर होगी। तो मैं इसको रेप्लिकेट करके आप लोग को दिखाता हूँ और यहाँ पर आप देखो कि ये इस तरह से दिखेगा। अब आप कहोगे ये कितना पिक्सल्स है, ये कितना पिक्सल्स है, ये कितना पिक्सल्स है, ये कितना भी पिक्सल्स नहीं है, आपको अंदाज से बनाना है। आपकी जो वेबसाइट है ओवरऑल ऐसी दिखनी चाहिए। वैसे फिग्मा डिज़ाइन जब आप यूज़ करोगे किसी भी एक वेबसाइट को बनाने के लिए तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें लिखी होती हैं कि यार ये चीज़ इतने पिक्सल्स, ये चीज़ इतने पिक्सल्स, ये इतना रैम, इतना एम, फ़ोन में ऐसा दिखेगा। बट यहाँ पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ये एक एक्सरसाइज है आप लोगों के लिए जो आपको सॉल्व करनी है। ये लेआउट आप बना दो, ठीक है। तो एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और ये दोनों स्पेसेस अपार्ट है, ठीक है। Let's do one thing, ये क्योंकि अच्छा नहीं लग रहा है, let's do let's make it this way, ठीक है। इसको ऐसा बनाते हैं, एक बॉक्स यहाँ पर है, एक बॉक्स यहाँ पर है और इसमें एक बैकग्राउंड होगा, ठीक है। तो मैं एक बॉक्स से इसको और कवर कर दूंगा और इसको सेंड बैकवर्ड करूंगा, दोबारा से सेंड बैकवर्ड करूंगा। आप देखो ये ये एक बॉक्स है जिसका बैकग्राउंड कलर यहाँ पर आपको कुछ देना है। हर बॉक्स का अलग अलग बैकग्राउंड कलर आप लोगों को देना है। वैसे मैं चाहूँ तो बैकग्राउंड कलर्स यहाँ पर दे भी सकता हूँ और मैं किसी भी एक गिवन कलर से फिल भी कर सकता हूँ। तो let me do that यार, let me do that, ताकि आप लोग को भी पता चले यार कि किस तरह से करना है काम, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको फिल करूँगा, यहाँ पर लेटेस्ट से मैं इसको ब्लू से फिल करूँगा। और मैं ये ड्रॉ डॉट आई ओ यूज़ कर रहा हूँ तो ज़रूरी नहीं है आपको ड्रॉ डॉट आई ओ आता हो, आप बस देखो, इसकी टेंशन मत लो। ये बस डायग्राम्स वगैरह बनाने के लिए यूज़फुल होता है, मुझे थोड़ा सही लगता है, मैं बना लेता हूँ इससे डायग्राम्स, ठीक है। बस इतना करना है और एक आएगा आपका फुटर, ठीक है। अब यहाँ पर इतना ही नहीं है, अब ये कैच है यहाँ पर, मैं आपको बताता हूँ। अभी एक चीज़ और मैं आप लोगों को जो बताने जा रहा हूँ वो थोड़ा सा हमारी एक्सरसाइज को जो है मज़ेदार बनाएगी। वो कैसे बनाएगी मज़ेदार आपको भी पता चलने वाला है। तो हमें करना क्या है, इसको मैं थोड़ा सा लेंथ में खींच रहा हूँ और हमें यहाँ पर एक रेक्टेंगल और बनाना है, ठीक है।
और ये जो रेक्टेंगल है इसमें होगी बॉर्डर रेडियस, ठीक है। और इसमें आने वाला है कुछ ना कुछ, ठीक है। मान लो हम कुछ लिखते हैं यहाँ पर कि हमारी सर्विसेज के बारे में, और यहाँ पर एक टेक्स्ट आप लोग डालोगे, ठीक है। क्या टेक्स्ट डालोगे मैं आप लोग को बताता हूँ क्या टेक्स्ट आप लोग को डालना है। तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट डालूंगा वेलकम। बाय द वे मैंने टी दबाया टेक्स्ट डालने के लिए, welcome to this Sigma web development express, ठीक है। अब यहाँ पर एक एलिमेंट जो कि इस एक्सरसाइज को बहुत ज़्यादा रोचक बनाने वाला है वो ये है कि देखो, सबसे पहले तो इसको बड़ा करूँगा थोड़ा सा, जस्ट सो दैट इसके अंदर सही से दिखे। तो मैं इसको रोचक बनाना चाहता हूँ एक्सरसाइज को, और वो रोचक मैं किस तरह से बनाऊंगा कि जो नेविगेशन बार आप लोगों को देखने को मिल रहा है, इसका पहले मैं कलर चेंज करूँगा, थोड़ा सा अच्छा कलर करता हूँ इसमें। तो ये जो नेविगेशन बार आप लोग को दिख रहा है ये स्टिकी होना चाहिए, यानी कि जब आप स्क्रॉल करो तो इसके अराउंड स्क्रॉल होना चाहिए, ठीक है। तो आप समझ गए कि किस तरह से इसको आपको चिपकाना है ऊपर। और उसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को एक आइकन लगाना है, और मैं उसके लिए एक सर्कल लूँगा। एक आइकन आइकन लगाना है आपको जो कि हमेशा हमेशा यहाँ पर चिपका हुआ रहेगा। मैं नाम नहीं बताऊंगा कौन सी पोजीशन यूज़ करनी है, वो भाई आपका हेडेक है, मेरा हेडेक नहीं है। वो मेरा हेडेक था बताना, वो मैंने ख़त्म कर दिया अपना हेडेक। अब आप लोगों को देखना है भाई कौन सी पोजीशन लगेगी जिससे कि ये लटकेगा नीचे, यानी कि मैं अगर स्क्रॉल करूं तो ये यहीं पर रहना चाहिए, यानी मैं स्क्रॉल करूं तो ये ऐसा नहीं है कि आप इसको स्टिकी बना दो, स्टिकी नहीं बनाना, ये यहीं पर रहना चाहिए, ठीक है। यहीं पर लटका रहे, आपकी वेबसाइट अलग चलेगी, यहाँ पर चिपका रहेगा, ठीक है। अब आपको पता होगा मैं किस पोजीशन के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर आपने देख लिया, यहाँ पर एक लोगो होगा, ठीक है। आप कोई सा भी लोगो यूज़ कर सकते हो, सर्कुलर होना चाहिए, ठीक है। और ये आपका लेआउट होगा, कभी भी कोई स्क्रॉल करे अगर इसको लेआउट को तो कुछ इस तरह से दिखेगा। मैं इसको थोड़ा और बड़ा करूँगा, बाय द वे थोड़ा और बड़ा करूँगा। एंड let us से कि हमारी स्क्रीन इतनी बड़ी है इसलिए मैं इसको ऊपर लेके जा रहा हूँ, ठीक है। आपको ये थोड़ा बड़ा बनाना है, और जैसे जैसे स्क्रॉल करोगे ये आएगा, फिर उसके बाद एंड में फुटर आएगा, ठीक है। अगर आप नहीं समझे मैं दोबारा आप लोगों को बताऊंगा, आप टेंशन मत लेना। अगर आप लोग को समझ में नहीं आया मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, कैसे बनाना है ये सब, तो मत लेना टेंशन, अभी बता रहा हूँ दोबारा से, ठीक है। तो देखो यार, आपकी जो स्क्रीन है, मैं सबसे पहले फुटर बना दूँ यहाँ पर। हाँ अब ठीक है, इसको फुटर को मैंने कुछ इस तरह से कर दिया, एंड यस, हम्म, तो ये फुटर आ गया आपका, ठीक है। और इस फुटर का कलर चेंज कर देता हूँ, मैं इसको वाइट ही क्यों ना कर दूँ, ब्रिंग फॉरवर्ड, और इसको मैं करना चाहता हूँ वाइट लाइन नहीं, मैं फिल को वाइट करना चाहता हूँ, फिल को वाइट करना चाहता हूँ। तो ये है हमारा लेआउट, ठीक है। बहुत ही बेसिक सा सिंपल सा लेआउट है। मैं थोड़ा इसको ऐसे करूँगा ताकि ये पूरा नैव बार जो है पूरी विड्थ पे आए, और ये हमारा कुछ इस तरह से आएगा। और थोड़ा सा गैप क्यों ना दे दें हम यहाँ पर, थोड़ा लेआउट चेंज कर दिया मैंने बाय द वे, बट आप लोग ऐसा ही बनाना जैसे मैंने फाइनल आप लोग को दिखाया है, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको बनाना है। अब लेट से आपकी जो स्क्रीन है वो इतनी बड़ी है बस, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक आ रही है। जो ये वाला सर्कल है ना, ये आपके यहाँ पर लटका हुआ रहना चाहिए हमेशा, जैसे जैसे आप स्क्रॉल करते रहो साइड को। फिर आप जैसे जैसे स्क्रॉल करोगे ये आएगा welcome to Sigma web development express, फिर आपका फुटर आएगा, ठीक है। ये आपका जो नैव बार है वो स्टिकी रखना है आपको, और ये लोअर राइट पर लटका रहना चाहिए, ठीक है।
और जैसे जैसे आप स्क्रॉल करोगे ये आएगा, फिर उसके बाद आपका फुटर आएगा। तो आई होप कि आप लोग को ये लेआउट समझ में आ गया। चलो यार अब डिज़ाइन करो इस लेआउट को और हम मिलते हैं फिर आने वाले वीडियोस में, और इसको डिज़ाइन करके मैं आप लोग को दिखाऊंगा और आप लोग को ये भी बताऊंगा कि आपने इसको सही से डिज़ाइन किया कि नहीं किया, ठीक है। हाइट एंड विड्थ मैं अगेन आपको बता रहा हूँ कि इस हिसाब से रखना कि लगभग लगभग जब आप पेज को स्क्रॉल करो, यानी कि पूरा कंटेंट पूरे पेज में नहीं आना चाहिए, स्क्रॉल करना पड़े, यानी कि एक स्क्रॉल बार आए, आपके कंटेंट की हाइट इतनी होनी चाहिए कि स्क्रॉल करके जो है ये आए, फिर उसके बाद ये यहाँ पर आए, फिर फुटर आए, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको बनाना है। आई होप आप समझ गए, आई होप आपको मज़ा आया। और अगर आप लोगों ने Sigma Web Development Course की playlist एक्सेस नहीं करी, इसको ज़रूर एक्सेस कर लें। और उसी के साथ साथ वीडियो को लाइक करते रहना, आप लोग लाइक करते हैं तो मोटिवेशन बना रहता है। और मैं जो Source Code है वो अपडेट करते चल रहा हूँ यहाँ पर। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.